आज भाद्रपद कृष्ण तृतीया गुरुवार 22 अगस्त 2024 है। श्री जी की नगरी में न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस है। आसमान में बादल छाए हुए हैं। प्रतिदिन बारिश भी हो रही है।
नमामि यमुनामहं सकलसिद्धिहेतुं मुदा। मुरारिपदपङ्कज स्फुरदमन्दरेणुत्कटा।
जय श्री कृष्ण। आप देख रहे हैं Divya Shankhnaad. मैं भाविका जोशी आप सभी का स्वागत करती हूँ।
आज प्रभु Shrinathji सहित समग्र Pushti सृष्टि में संध्या समय शुभ मुहूर्त में हिंडोलना विजय होंगे। हिंडोलना विजय की विशिष्ट परंपराओं एवं भावना की प्रस्तुति हम गत कल कर चुके हैं, अतः पुनरावर्तन नहीं कर रहे हैं। यदि आप अवलोकन करना चाहें तो वीडियो के अंत में लिंक रखा है। भादवा कृष्ण पक्ष अष्टमी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी है। यह महामहोत्सव है और प्रभु श्री जी में बड़े ही अनूठे ढंग से मनाया जाता है। इसकी कई विलक्षणताएं हैं। आज से इन विलक्षणताओं में से कुछ का अवलोकन हम प्रारंभ कर रहे हैं। ध्यान से आनंदपूर्वक अवलोकन कीजिए। तोपों के यह धमाके प्रभु Shrinathji की नगरी में जन्माष्टमी महोत्सव को विश्व भर में सबसे अनूठा बनाते हैं। इसके साथ प्रभु Shrinathji की सेवा प्रणालिका में अनेक अद्भुत और विलक्षण परंपराओं का निर्वहन भी किया जाता है। उनमें से तोपों की सलामी भी एक है। बधाइयाँ कई दिनों से चल रही हैं। इसी कड़ी में भादवा की पंचमी को एक विशेष परंपरा का निर्वहन किया जाता है, जिसे प्रभु के वस्त्रों को रंगने की परंपरा कहते हैं। यह केवल परंपरा नहीं है, प्रभु श्री जी की सेवा का अभिन्न अंग है। इसमें भी अनेक गूढ़ भाव छिपे हुए हैं। यह परंपरा श्री नवनीत प्रिया जी के बगीचे में निभाई जाती है।
जिसमें तिलका श्री सपरिवार एवं Shrinathji के मुखिया जी, नवनीत प्रिया जी के मुखिया जी, अन्य सेवकगण तथा दर्जी खाने के सेवकगण भी शामिल रहते हैं। सूत के मलमल के वस्त्रों को केसर से रंगा जाता है। श्री जी को गोपी वल्लभ के भोग आने के पश्चात यह सेवा क्रम किया जाता है। जो दृश्य आप देख रहे हैं यह Divya Shankhnaad के संकलन से गत वर्षों के हैं। जब वस्त्र रंगे जा रहे होते हैं तब नगाड़े निरंतर बजते रहते हैं। सर्वप्रथम वस्त्रों को खोल लिया जाता है, तत्पश्चात केसर का जल इसमें मिलाया जाता है। तिलकाश्री एवं उनका परिवार वस्त्रों को रंगता जाता है, जिसमें मुखिया जी भी सहयोग करते हैं। दर्जी खाना के सेवक इन्हें सुखाते जाते हैं। यहाँ से ये वस्त्र दर्जी खाने ले जाए जाते हैं, जहाँ जन्माष्टमी एवं नंद महोत्सव पर प्रभु को अंगीकार करवाने के लिए वस्त्र तैयार किए जाते हैं। यही तैयार हुए वस्त्र प्रभु विग्रहों को जन्माष्टमी एवं नंद उत्सव पर विशेष रूप से अंगीकार करवाए जाते हैं। इस समय सेवकगण एवं कीर्तनकार बधाई के गीत गाते रहते हैं। विशेषता यह है कि हमारे प्रभु उत्तमोत्तम वस्तु के भोक्ता हैं। जब उनकी सेवा मन बुद्धि चित्त को संपूर्ण रूप से उनमें लगाकर की जाती है, तब अवश्य ही प्रभु फल प्रदान करते हैं। भाव यह है कि जिस प्रकार वस्त्र रंगे जाते हैं, उसी प्रकार पंच कर्मेंद्रियां एवं पंच ज्ञानेंद्रियां भी प्रभु के रंग में रंग जाएं तो आने वाली अष्टमी को निश्चित ही प्रभु का साक्षात्कार होता है, अर्थात प्रभु का प्राकट्य। प्रभु श्री जी की अद्भुत सेवा प्रणालिका की अन्य परंपराओं के बारे में हम निरंतर कल भी जारी रखेंगे। जय श्री कृष्ण।
आइए Pushtimarg की प्रधान पीठ Nathdwara स्थित Shrinathji मंदिर से आज के श्रृंगार, राग व भोग सेवा सहित प्रभु के दर्शन करते हैं।
प्रभु Shrinathji की सेवा प्रणालिका के अनुसार आज हिंडोलना विजय दिवस है। प्रभु श्री जी को इस दिवस के नियत श्रृंगार धराए गए हैं। यह श्रृंगार हिंडोलना रोपण के दिवस धराए गए वस्त्र श्रृंगार जैसे ही होते हैं और गोविंद स्वामी के पद गाए जाते हैं।
राग मचो सिंह द्वार।
सर्वप्रथम निकुंज नायक प्रभु श्री गोवर्धन धरन के श्री चरणों में दंडवत करते हुए दर्शनों का प्रारंभ करते हैं। और श्री चरणों के दर्शन करें तो प्रभु ने आज आभरण से मिलुआ नूपुर, पेंजनिया और बिछियाँ धारण की हुई हैं। अब जो नित्य नवनीत है, मंगलकारी है, ऐसे प्रभु श्री जी के सुंदर मुखारविंद के दर्शन करते हैं। श्री जी ने ललाट पर तिलक, चिबुक पर हीरा और नकवेसर धारण किए हुए हैं। प्रभु के अधरों पर जो मंद मुस्कान है वह हर किसी को सम्मोहित कर रही है। अपने अधखुले नेत्रों से कृपा दृष्टि डालते हुए अपने भक्तों को उनके भावों के अनुसार प्रभु ने किन किन रूपों में धारण किया है, आइए दर्शन करते हैं। श्री जी के पार्श्व भाग में आज लाल रंग की मलमल की पिछवाई सजाई गई है। विशेषता यह है कि यह पिछवाई सुनहरी जरी की ही लप्पा वाली किनारी से सुसज्जित है। खंड पाट पर भी पिछवाई जैसे ही वस्त्र सजाए गए हैं। अन्य साज में गादी, तकिया एवं चरण चौकी पधराई हुई है। गादी एवं तकिया पर लाल रंग की मखमल की बिछावट की गई है। स्वर्ण जड़ित चरण चौकी पर हरी मखमल मड़ी हुई है। दो स्वर्ण के पड़गाजी एवं एक रजत के पड़गाजी भी पधराए हुए हैं, जिनमें से एक पर बंटा जी, दूसरे पर झारी जी पधराई हुई हैं। एक अन्य चांदी के पड़घाजी पर माटी के कुंजा में शीतल सुगंधित जल भरा हुआ है। गादी पर ही रजत की दो गुलाबदानियां भी पधराई हुई हैं। चर्वित तांबूल की सेवार्थ धरती पर चांदी की दृष्टि जी पधराई हुई है। प्रभु ने आज जो वस्त्र धारण किए हैं उनके दर्शन करते हैं। श्री जी को आज लाल रंग की मलमल के वस्त्र धराए गए हैं और वस्त्रों के प्रकार में प्रभु को आज पिछोड़ा अंगीकार करवाया गया है। विशेषता यह है कि यह पिछोड़ा भी सुनहरी जरी की किनारी के लप्पा से सुसज्जित है, परंतु पिछोड़ा के किनारे मोड़ दिए जाने के कारण यह किनारी दृश्यमान नहीं हो रही है। प्रभु की पीठिका जी पर आज ठाड़े वस्त्र पीले रंग के धराए गए हैं। अब जिन्हें श्रृंगार आभरण के रूप में धारण किया है उनके दर्शन करते हैं। श्री जी को आज छेड़ान के अर्थात कमर से थोड़े नीचे तक के छोटे श्रृंगार धराए गए हैं, जिनमें कंठहार, बाजूबंद, पौची, हस्त सांखला, कड़े, मुद्रिकाएं आदि सभी आभरण स्वर्ण में जड़ित हीरा से सिद्ध किए हुए धराए गए हैं। नीचे चार पान घाट की जुगावली और ऊपर मोतियों की माला धराई गई है। त्रवल की जगह आज हीरा की बद्धी धराई गई है। श्री मस्तक पर प्रभु ने जिनको धारण किया है उनके दर्शन करें तो लाल रंग की मलमल की ही आसमानी बाहर की खिड़की वाली छज्जेदार पाग धराई गई है। पाग के ऊपर आभरण से ही मिलवा सिरपेच धराया गया है और सिरपेच के ऊपर आज प्रभु को एक मोर पंख की सादा मोर चंद्रिका धराई गई है। इनके साथ मोतियों से सिद्ध की गई लूम भी धराई गई है। बाईं ओर शीश फूल तो धराए ही गए हैं। श्री कर्ण के श्रृंगारों के दर्शन करें तो आभरण से ही मिलवा अर्थात स्वर्ण में हीरा जड़ित कर्ण फूल की एक जोड़ धराई गई है। फूल घर की सेवा के तहत श्वेत, लाल, गुलाबी एवं पीले पुष्पों की रंग बिरंगी फूल पत्तियों की कलात्मक थाग वाली दो माला जी धराई गई हैं। प्रभु के श्री कर्ण, श्री मस्तक एवं श्री हस्त पर पुष्पों से सिद्ध किए हुए सुंदर छोगाजी भी धराए गए हैं। प्रभु के दाएं श्रीहस्त में आज एक कमल की कमल छड़ी धराई गई है, जिसके साथ स्वर्ण में जड़ित हीरा की वेणुजी धराई गई हैं। कटी पर प्रभु को दो वेत्रजी धराए गए हैं, जिनमें से एक स्वर्ण जड़ित हीरा के एवं एक स्वर्ण के हैं। खेल की भावना से जो साज पधराया गया है उसमें आज पट लाल रंग का सुनहरी किनारी के हाशिया वाला और गोटियां स्वर्ण की छोटी वाली पधराई गई हैं। इन सभी साज, श्रृंगार एवं आभरणों से अलंकृत प्रभु श्री जी की छवि अद्भुत लग रही है। इस अलौकिक छवि का प्रभु को ही अवलोकन करवाने के लिए नित्यवत आरसी दिखाई गई है।
जिसमें श्रृंगार में लाल मखमल वाली और राजभोग में स्वर्ण की डांडी वाली दिखाई गई है। जिन कीर्तनों के भाव से प्रभु श्री जी की अष्टयाम सेवा होती है उसका अवलोकन करें तो मंगला में महामहोत्सव श्री गोकुल गाम, राजभोग में महामंगल मेहराने आज। हिंडोरा के पदों में चार पद श्री गोविंद स्वामी जी के हिंडोरा रोपण के दिवस वाले गाए जाते हैं, जिनमें झूलन आई ब्रजनार, राधा मोहन झूलत, ते सोई वृंदावन तेसी ये हरित, रंग मचो सिंह द्वार, शयन में रंग बधावनो गोकुल राज के धाम कीर्तनों का श्री जी के सन्मुख गायन किया जा रहा है। श्री जी सेवा का अन्य सभी क्रम नित्यवत हो रहा है, जिसमें भोग सेवा के तहत दूधघर, बाल भोग, रसोई एवं शाकघर में सिद्ध की जाने वाली विविध सामग्रियों का प्रभु को भोग अरोगाया जा रहा है। पानघर की सेवा के तहत प्रभु को तांबुल बीड़ा नित्यवत अरोगाए जाते हैं। मंगला, राजभोग एवं संध्या आरती दर्शनों में प्रभु की आरती उतारी जाती है। श्रावण मास की विदाई के साथ ही आज प्रभु में हिंडोरना विजय दिवस है। अतः इस ऋतु के इस वर्ष के छेले हिंडोलना के दर्शन आज हो रहे हैं, जिनमें प्रभु श्री जी में आज रजत अर्थात चांदी के हिंडोरना में प्रभु विराजित होकर दर्शन देंगे और सभी को आनंद वर्षा करेंगे। और जैसा कि हमें ज्ञात है, सायंकाल शुभ मुहूर्त में प्रभु के हिंडोलना विजय होंगे, जिसमें सभी परंपरागत विधियों का निर्वहन किया जाएगा। जय श्री कृष्ण।
आइए प्रभु Shrinathji की नगरी Nathdwara से आज के हालचाल देख लेते हैं।
जो दृश्य अभी आप देख रहे हैं यह प्रभु Shrinathji की नगरी का चौपाटी बाजार है। समय कल सायंकाल हिंडोलना दर्शनों के पश्चात का है।
संदर्भ यह है कि पिछले 3-4 दिनों से नित्य ही प्रभु श्री जी में संध्या समय अच्छी बारिश हो रही है, जिसका जल बाजारों में बह रहा है। इस कारण आसपास के क्षेत्रों में हरियाली हो जाने के कारण मौसम सुहावना हो गया है। प्रभु श्री जी हिंडोलना में विराज रहे हैं, विशिष्ट सामग्रियां भी अरोग रहे हैं। आप भी आनंद लेने आ सकते हैं।
अब देश विदेश की Pushtimarg हवेलियों से भाव कीर्तन के साथ दर्शन करते हैं।
तैसोई वृंदावन ऐसी है हरित भूमि, ऐसी ये वीरवधू चलता सुहाई माई तैसोई वृंदावन तैसे कोकिला कर
संदर्भ।
नवरंगी बनी जोरी तैसी नवरंग नवरंगी बनी जोरी तैसी गावत राग मल्हार तान मार गोविंद प्रभु सुरंग हिंडोरे झूले फूले आज रंग भारे चहु दिश दे घटा जुरे आई सोई वृंदावन तैसी हरित भूमि तैसी वीर चल कर तुम्हारी माई। गोविंद प्रभु सुरंग हिंडोरे झूले फूले आज रंग भारे चहु दिशते घटा जुर आई माई तैसोई वृंदावन तैसी हरित भूमि तैसी वीर वधु चल सुहाई माई तोही वृंदावन दिए हरि प्रभु दिए वीरवधु चलत सुहाई माई।
झूलत तेरे नयन हिडो रे, झूलत तेरे नयन हिडो रे, झूलत तेरे नयन हिडो रे, झूलत तेरे नयन हिडो। श्रवण खंब भ्रुभई मयार, श्रवण खंब भ्रुभई मयार, दृष्टिकरण डाड़ी चहु ओरे, दृष्टि करन डाड़ी चहु ओरे, झूलत तेरे नयन हिडो रे, झूलत तेरे नयन हिडो रे, झूलत तेरे नयन हिडो।
पाटुली अधर कपोल सिंहासन, पटुली अधर कपोल सिंहासन, बैठे युगल रूप रत जोरे, बैठे युगल रूप रत जोर। कचगन आड़, कचगन आड़ दामिनी दमकत कच कचगन आड़ दामिनी दमकत मानो इंद्र धनुष अनुघोरे, मानो इंद्र धनुष अनुघोरे, झूलत तेरे नयन हिडोल, आय झूलत तेरे नयन हिडोरे, झूलत तेरे नयन। दूर देखत अलकावल अली कुल, दूर देखत अलकावली अली कुल, लेत सुगंध न पवन झकोरे, लेत सुगंधन पवन झकोर। बारुणी चमर वरुणी चमर ढुरत चहुदिस ते, लार लटकन फुंदना चित चोरे, लार लटकन फुंदना चित चोरे, झूलत तेरे नयन हिडोरे, झूलत तेरे नयन हिडोरे। थकित भये मंडल युवतिन के, थकित भये।
आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।